कालू और काली के आठ बच्चे थे साथ लड़के थे एक लड़की थी काली के साथ उसकी बहुओं और बेटी ने करवा चोद का ब्रत रखा था रात्री को कालू के लड़के भोजन करनी लगे उन्होंने अपनी बहन से भोजन के लिए कहा बहन कहती है भाईया आज मेरा ब्रत है और मैं खाना चंद्रमा को अर्गर दे कर ही खाऊंगी सबसे चोटे भाई को अपनी बहन की हालत देखी नहीं जा रही थी और बहे दूर पेड़ पर एक दीपक जलाकर चलनी की ओट में रख देता है जो ऐसा प्रतित होता है जैसे चतूरती का चांद हो उसे देखकर सातो भाईयों की बहन करवा चांद को अर्ग देकर खाना खा लेती है जैसे ही बहे एक टुकड़ा मुह में डालती है उसे चीक आजाती है दूसरा टुकड़ा डालती है तो उसमें बाल निकल जाता है और तीसरा टुकड़ा मुह में डालती है तभी उसके पत आपके भायों के कारण ही आपका ब्रत तोटा है और जिसके कारण देपता नराज हो गए हैं। करवा निश्चे करती है कि भे अपने पती का अंतिम संस्कार नहीं करेगी और अपने सतीत्व से उन्हें पूर्ण जीवन दिलाकर रहेगी। भे पूरे एक साल तक अपने पती के सब के पास बैठी रहती है। उसकी देखवाल करती है। उसके उपर उगने बाली सुई नीमा घास को भे एकेत्रित करती जाती है। एक साल बाद फिर चोट का दिन आता है तो भे ब्रत रखती है और साम को सुहागिनों से अनरोद करती है कि यम सुई ले लो, पिये सुई दे दो, मुझे भी अपनी जैसी सुहागिन बना दो, लेकिन हर कोई उसे मना कर देता है। आखिर में एक सुहागिन उसकी बात माल लेती है, इस तरह से उसका ब्रत पूरा होता है और उसके सुहाग को नए जीवन का आसिरवाद मिलता है। इस कथा को कुछ अलग-अलग तरह से सब्री ब्रत करने वाली महिलाए पढ़ती है और सुनती है। रन्थमबोर के जंगल में काली अपनी बेटी गुड़ी के साथ रहती थी। काली के पती की मूद पेट से टकराने की बज़े से हो गई थी। अपनी बेटी और अपना पेट पालने के लिए काली पोचा ज़ाडु करती थी। काली जिस घर में काम करती थी उसकी मकान मालिक बहुत ही गुसेल थी वो काली को हमेशा भला बुरा सुनाया करती थी काली तुम फिर से लेट आई हो आज के दिन के पेसे काट लूगी मालकिन बेटी की तवियत कुछ ठीक नहीं है उसको दबा देकर आई हूँ इसलिए थोड़ा लेट हो गई हूँ मुझे समझ नहीं आता तुम जैसे गरीब बच्चों को पाल ही नहीं सकते तो करती क्यों हो जा अब काम कर जल्दी से काली अपने मालकिन से कुछ भी नहीं कहती है और घर आकर काली अपने बेटी के लिए खाना बनाती है काली दुर्गा मा की बहुत बड़ी भक्त थी और दुर्गा मा का ब्रत किया करती थी ब्रत बाले दिन काली काम पर जाने से पहले मा दुर्गा के दर्सन करने जाती है हे दुर्गा मा मेरी बेटी पर हमेशे क्रपा बनाए रखना फिर काली काम पर चली गई घर का सारा काम खतम करने के बाद काली मालकिन से कहती है मालकिन मेरे नो ब्रत पूरे होने वाले है और मुझे नो कन्याओं को खाना खिलाना है और ब्रत का उध्यापन करना है उसके लिए मुझे कुछ पेसे चाहिए मैं क्या करूँ? मैंने क्या पेसे की खान खोल रखी है क्या? तुने मांगी और मैंने खान से निकाल कर तुझे पेसे दे दिये एक तो ठीक से काम नहीं करती आई बड़ी ऐसा मत वोलो मालकिन ज़्यादा बगवास मत कर इस मेने की पूरी सेलरी काट लूगी काली घर आती है और सोचती है मुझे ब्रत का उध्यापन तो करना होगा फिर काली अपने घर की चार पाई बेच देती है जिससे उसके पास थोड़े वहत पैसे आ जाते है अरे वाँ मादुरगा के ब्रत का उध्यापन के लिए पैसे का इंतिजाम तो हो गया है अगले दिन रानों सुबह होते ही खाना बनाने में लग जाती है और मंदिन में खाना ले जाकर नोकन्याओं को भोजन परोशती है तवी काली की मालकिन वहां आ जाती है और अपने पैर से सारी प्लेट को गिरा देती है इंस्पक्टर सहाब इस काली नहीं मेरी घर के पैसे चुराए है उनी पैसोसे ये नोकन्याओं को भोजन करा रही है पकर लो इस काली का हुआ को नहीं मालकिन मेने पैसे नहीं चुराए काली को पुलिस जेल में डाल देती है अगले दिन पुलिस CCTV की मदद से उस घर के माली को पकड़ लेती है और काली को रिहा कर देती है रात में काली जब सो रही होती है तबी दुर्गा मा काली के सपने में आती है काली तु मेरी सबसे अच्छी भक्त है बोल तुझे क्या चाहिए मा मेरी मालकिन की बज़े से ब्रत का उद्यापन ठीक से नहीं हुआ बस वोई करना चाहती हूँ मुझे माफ कर दीजिए मा काली ये गल्ती तुमारी नहीं है ये तुमारी मालकिन की गल्ती है इसकी सजा उसे मिलकर रहेगी उसने मेरे प्रसाद को ठोकर मारी थी अब उसे सब डंडा मार कर बगाएंगे तेरी अधूरी इच्छा भी पूरी होगी सुबह उठकर अपने बिस्तर के नीचे देखना एक बेग रखा होगा उसको खोल कर देखना तेरी सारे काम बन जाएंगे अगले दिन जब काली बेग को देखती है तो उसमें बहुत सारे हीरे जवाहरात होते हैं और काली खुस हो जाती है अब काली दुर्गामा के मंदर में बहुत बड़ा बंडारा करती है इधर काली की मालकिन एक चुहा बन जाती है मालकिन का पती चुहा देखता है तो उसे डंडे से माल कर भगा देता है अब काली की मालकिन जहां जाती सब उसे डंडे माल कर भगा देते हैं भागते भागते काली की मालकिन दुर्गामा के मंदर पहुँचती है उसे देखकर पंडित पक्सी सब कुछ समझ जाता है और व तुम्हें दुर्गा माता से माफी मांगनी होगी और उनके नो दिन का ब्रत भी करना होगा और ब्रत का उध्यापन भी करना होगा काली की मालकिल नो दिन तक ब्रत करती है और काली के पास जाती है और उससे माफी मांगती है और अपने पती की साहिता से नोकन्याव को भोजन करवाती है उसके बाद दुर्गा माता उसे दर्सन देती है और उसे बापस से पक्सी बना देती है